हेलो एस्टुडेंट, विर्लेंट स्टेडी पॉइंट्स में आपका स्वागत है और इस वीडियो में आपको क्लास 11th के क्लास 10 के क्वाडिनेट जमेट्री चैप्टर 6 आपने देखा होगा और उसके आम लोग डिस्टेंस फॉर्मूला को देखेंगे और उससे रिलेटेट एक्जामपल्स देखेंगे तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और आपसे एक नुएदन करते हुए कि चैनल्स पे अगर आप फाली बार आए हैं यह फेर बार-बार आते हैं सब्सक्राइब अभी तक नहीं कियां तर्फ्काइब कर लिजिए और अपने दोस्तों से सब्सक्राइर करबाईजिए ताकि चैनल का ग्रोथ हो और आपके जो भी प्रॉब्लम्स है हमें इस नंबर्स पे प्रॉवाइड करवाईजिए जो भी आपको प्रोब्लम्स आ रहा है उसको इस नंबर पर वेट्सेप्स पर आप भेज दे अगले क्लास में यानि अगले वीडियोज में लाइब क्लासे भी आते हैं क्लास में आपका कोश्चन्स होगा उसके बाद जो भी अगला टॉपिक्स होगा वो होंगे तो चलिए हम लोग इसको शुरुआत करते हैं पहले पेन को थोड़ा मोठा कर लेते हैं चलिए हम लोग करने वाले हैं आज डिस्टेंस बिट्विन टू पॉइंट्स दो पॉइंट्स के बीच में डिस्टेंस यह दिया हुआ है कि पॉइंट ए एक्सवन वाईवन और पॉइंट बी एक्सटू वाईटू है तो उनके बीच का जो डिस्टेंस होगा तो यह डिस्टेंस इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं उसके बीच में कितना डिस्टेंस है इस formula से निकाल सकते है लेकिन इस formula को derive कैसे करते हैं अगर ये questions आगे आपका derived a formula या फिर derived the distance between two points या derived a formula which describes the distance between two points इस तरह का आ गया तो इसकी description चाहिए यानि कि आपके पास यतने भी theorem चाहिए उसका proof आपको होना सीजिए आना चाहिए कि उसको कैसे हम proved करते हैं यानि कि यह यह साही होगा इसको proof परके हमको दिखाना पड़ेगा कि a b यानि कि distance between a and b is equal to under root x2 minus x1 the whole square plus y2 minus y1 the whole square तो यह number दिया हुआ यहां दिखाने के लिए उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा x वाला और y वाले को चाहे पहले से मैं दूसरे मैनस करो या दूसरे से पहले मैनस करो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा इन दोनों के बीच के difference के square sum के square root निकालेंगे इन दोनों के बीच की distance होगी तो इसको पहले हम लोग जिमेट्रिकली represents कर देते हैं कि कहां पर क्या है उससे हम ऐसी situation create करेंगे जिससे हमें एक theorems मिल जाएगा जिस theorem के उपयोग करके हम इसको निकाल लेंगे चलिए तो उसके लिए क्या करते हैं हम लोग पहले axis बनाते हैं और हम लेते हैं y axis और x axis यह ले लिया y axis और दूसरा वाला ले लिया x axis ठीक है यह हो गया अब इस पर हम जादेंगे यह है x और यह है y ठीक है x और y हो गया अब इस पर हमने दो पॉइंट्स ले लिए यह पॉइंट्स है a x1 y1 और यह पॉइंट्स है b x2 y2 ठीक है और हमें निकालना है इनी दो पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस निकालना है इनी दो पॉइंट्स की बीच की डिस्टन्स निकालना है मतलब यह awaits which जो हम लोग ने विच्टा is इसकी length कितनी है इसकी य दूर कितनी है य यह b मार्त ँच फूइंट्स ने कितनी है तो हम यहां से एक perpendicular ले लेते हैं यह A से perpendicular भी ले लेते हैं X axis पर और B से भी ले लेते हैं perpendicular ले लिया और दूसरा A से होते हुए और X के parallel A से होते हुए X के parallel हम एक line खीच लेते हैं अब देखिए क्या-क्या मिला है उन चीजों को देखते हैं और उसके बाद हम उसको solve करने कोशिश करते हैं इस points को हमने दे दिया C नाम ठीक है इस points को हमने नाम दिया C ठीक है color बदल लेते हैं C नाम दे दिया और ये वाला points जो है B है ये वाला points B है नीचे लिखा गया है इसको चाहें तो थोड़ा सा clear कर लेते हैं X2 Y2 ठीक है अब A से यहां पर points देते हैं ये दोनों cross उपर होता ही है और ये N लेते हैं ठीक है C पर कड़ा है अब यहां पर हमें क्या मिला है तो ये मिल गया है कि यहां पर चुकी ये perpendicular हम लोगों ने draw किया था और ये line जो है क्या है X axis के parallel है तो ये lines और ये lines क्या है एक दूसरे के parallel है तो यहां perpendicular है तो यहां भी perpendicular हो जाएगा corresponding से ठीक है अब perpendicular हो गया तो A, B, C एक right angle triangle मिला और right angle triangles में क्या होता है पाइथा गोरस काम इस्तमाल कर सकते हैं जिसमें hypertenous is equal to under root base square plus length square यह formula हमलों परते आ रहे हैं पीछे classes से 6 classes सही परते आ रहे है न पैथागोरस का तो यहां पैथागोरस का यह है रोल से यहां पर applied हो गया और उसी से हमलों निकालेंगे अब A, B, C में पैथागोरस को हमें applied करें इसके लिए हमेरे पास B, C और A, C की बहलों होनी चाहिए तो इस शीज को पहले हम represents कर लेते हैं practically की देखो यह जो आप देख रहा है कि A, X, 1, Y, 1 इसका मतलब यह हुआ कि जो यह parallel perpendicular यहां पे आएगा तो यह वाला parts जो हो गया यह Y, 1 हो गया और इसके parallel यह है तो opposite sides वाला equal हो जाएगा तो यह मतलब की A, M की length हो गई Y, 1 और यहां पे जो यह side हुआ इतना मतलब की M तक तो यह वाला parts जो हो गया यह हो गया X, 1, ठीक है इस points, coordinates में इस points का मतलब यह हुआ कि वह X पर X से कितना X, 1 की दूरी पे रहा और Y से वह X, 1 की दूरी पे रहा और X से वह Y, 1 की दूरी पे है तो A, M हो गया Y, 1 और O, M हो गया X, 1 यह सी तरह अगर हम बात करें तो B से लेकर और N तक यानि B, N कितना हो गया Y, 2 हो गया ठीक है, और यहाँ पे O से लेकर N तक X, 2 हो गया तो B की जो यह distance है यहाँ M, N तो यह पूरा X, 2 है और यहाँ तक X, 1 है तो यह M, N हो जाएगा X, 2, minus X, 1 और इसके parallel lines उपर है तो ठीक इसके बराबर होगा तो यह A, C हो गया X, 2, minus X, 1 ठीक है और यह B से लेकर N तक Y, 1 है और यह देखो यह Y, 2 है तो N और यहाँ पे C, N यह दोनों बराबर होगा तो यह Y, 1 है तो यह भी Y, 1 हो गया तो B से लेकर C वाला points के हो जाएगा यहाँ तक Y, 1 है और यहाँ तक Y, 2 है Y, 2, minus Y, 1 ठीक है यह हमें मिल गया अब इससे हम निकाल सकते है लेकिन जो भी यहाँ पे practically हुआ है क्योंकि हमें प्रूफ करना है अगर हमें क्योवल सॉल्फ करना होता तो हम आगे जो सॉल्फ करेंगे डेरेक्ट यह फर्मूला यूज करेंगे लेकिन प्रूफ करना है तो जो यहाँ हमें मिला वो हम क्या करेंगे रिटेन में लिखेंगे तब हमारा प्रूफ क्लियर होगा तो यहाँ अब हम लिखेंगे कि लेट लेट ए X1 Y1 and B X2 Y2 R2 point in a plane हमें फाइंड क्या करना है to find distance between them that means AB यह find करना है contractions में हमने कुछ किया है तो उस contractions पर ले लेते हैं contractions आ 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 AC आ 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 90 degree, ठीक है, therefore, AB is equal to under root SC square plus BC square, कैसे है, तो by using Pitha Goras theorem, ठीक है, पैसे गoras theorem का use करेंगे, तो इस तरह की intringle भी सिमिलेगा, लेकिन हमें AC और BC की value पहले find करना पड़ेगा, तो उसको ले लेंगे, यार, AC is equal to MR, AC के बराबर क्या है, MN, कैसे है, opposite side of, opposite side of, sides of parallelogram, ठीक है, और ये क्या होगा, AC is equal to O N, O N minus O M, और O N है X2, और O M है X1, इसको अमानले ते एक्वेशन, first, दूसरा, and BC is equal to BN minus N C, BN minus N C, और BN है Y2, और N C है Y1, EQUATION NUMBOR, SECOND, और यहां लिख देंगे, ये इसको ही लेना था, 1 इसको लेना था, ये 2 और ये 3, तो यहां लिख देंगे, एक देंगे, करया है , जोड़े, ये रिए के दूसरे और तीसरे से A C और B C की वालो पहले में रखना है और उसको रख देते हैं यह हो जाएगा we have we have a b is equal to under root a c की value क्या है तो वो है x2 minus x1 the whole square plus b c का क्या है y2 minus y1 the whole square और हमें यहीं proof करना था यह proof हो गया यहीं find करना था तो यहां found भी लिख सकते हैं यहां फिर found करना था तो found हो गया ठीक है तो यह हमें करना था अगर आपको इसमें कहीं problems आई हो कोई भी चीज़ समझने में तो आप हमें comments कर सकते हैं और फिर से पूछ सकते हैं ठीक है अब comments करके हमसे पूछ सकते हैं और अगर ऐसा लगता है कि हम आपके लिए कुछ कर सकते हैं तो subscribe जरूर किजिए और share किजिए अपने दोस्तों में और subscribe करवाईए चैनल गोत करवाईए क्योंकि मेरा भी मन तभी लगेगा जब आप लोग हमसे जुडेंगे हमारे पास यतने वीवर्स होंगे उतना ही हमारे पास मन लगेगा उतना ही ज्यादा समय लेकर हम आएंगे तो इसलिए आप क्या करें कि जो भी चैनल से दिखाया जा रहा है है आप देखिए इस चैनल से आपको इंटर्टेन्मेंट तो नहीं मिलेगा लेकिन ज्यान जरूर मिलेगा और मैत ही नहीं इस चैनल से और भी सब्जेक्स चलते हैं लेकिन आप जब हमें उस तरह का सपोर्ट करेंगे तो हम आपके लिए सारी चीज़े लेकर आएंगे करेंगे आप सपोर्ट कीजिए और सपोर्ट ऐसा कीजिए कि आप अपने जो भी आपकी नीड है मैट में साइन्स में या औधर सब्जेक्स में आप उसको हम तक कह sitter क anonymous जाई कितने लोग के वह नीडस बनती है उसके अंसार हम आपके लिए हर से हर सब्जेक्स से ज्वस्था कर सकते हैं कुछ कुछ चेप्टर्स मैं डिल करूंगा कुछ शप्टेर्स और दर टीचर्स है जो डिल करेंगे जो फिजिकल क्लासेश चल रही है उनको ओन लाइन पर आनलेकर आजाएंगे तो चलिए आप लोग हमें सपोर्ट किजिए और ऐसा हमें ऐसा सदिलाइए कि आप ह कोई दो क्वाइंट से है और उनके बीच की डिस्टेंस निकालना है तो यह फॉर्मूला हम यूज करेंगे लेकिन हम यूज करके देख लेते हैं क्योंकि यह देखिए अब तेंथ क्लास में है तो तेंथ क्लास में यह कोश्चोंस आना ही आना है चाहे वह एक्जांपल के पाइस की कोलरेज भी हुख देख लेते हैं कि sappos की य Knowing से लिवाइंट दूसरा पॉइंट ओर जीन पर है यानि की ओर जीन से किसी एक पॉैंट का जैसे इसी में आगर हमcam सावागर ज्मुटर portion निकालना होता, तो फर्मूला यह राता और 1.00 और 1.x2, फर्मूला यही राता, वहीं इसका कॉलरेज है कि अगर ओरजिन से आपको किसी पॉइंट का एक पॉइंट का निकालना है, तो वो डायरेक्ट क्या हो जाएगा, उस पॉइंट के जो फ्वैडनेट्स है, उनके जिरो-जिरो हो जाएगा, जैसे कि x1 यहाँ पे 0, y1 यहाँ पे 0, तो 0 मैनस करने पर वही रह जाता है, और वो आपका एंसर केवल उनके कॉइंट के जो स्क्वाइर स्म का स्क्वाइर रूट है वही हो जाएगा, यह एक कोलरीज है, कि अगर पॉइंट से एक 0 पर हो, यान एंड क्यू वेर P सिचुएटेड अड़ दा क्वाइडनेट माइनस 4 और एंड क्यू एक्जिस्ट अट 2 एंड माइनस 5, ठीक है, हमें यहाँ पे कोई प्रूफ देने की जुरुत नहीं है, हम क्या करेंगे, डिरेक्ट फॉर्मूला लेंगे, यूजिंग डिश्टेंस फॉर्मूला पीक्यू इस इकल टू पीकियो इजुकल टू देखिए हमें कोई फॉर्मूला लिखने की जूरत नहीं है नो उसको ज्यादा बताने की जूरत है क्योंकि ये कोश्चन साएगा तो दो मार्क्स याई एक मार्क्स में आएगा डैरेक्ट आप कल्कुलेट करके लिख देना है आपको जब प्रूफ करन उतना डिटेल्स करना है कोिश्चिन में नहीं करना है और जो दूसरी बात मैंने बोली आपको ये नहीं देखना है कौर इसमें एक स्वान है कौर एकस वाले के साथ और y वाले के साथ किसी से किसी को कर देते है जैसे ये टू लेते हैं तो ये हो जायएगा 2-4 का दो हो यह माइनस 5 और यह 7 तो यह हो जाएगा माइनस 5 माइनस 7 the whole square solve करेंगे यह हो जाएगा 2 माइनस माइनस 6 का square और माइनस माइनस दोनों है तो माइनस 12 का स्क्वाइर ठीक है यह हो जाएगा 36 और यह हो जाएगा 144 माइनस 12 का स्क्वाइर और अड़ कर देंगे तो 10 180 स्क्वाइर रोट 180 इसको हम क्या लिख सकते हैं 2 तो हो जाएगा 92 3 3 इन्टू 5 यहनि कि 36 पॉइंट यह लिख सकते हैं 36 इन्टू 5 और 36 के स्क्वाइर रोट निकल जाएगा तो 6 रोट 5 यह एंसर हो जाएगा ठीक है अब यहीं अगर जैसे कि हम 7 से 2 माइनस 4 से माइनस 2 करते हैं तो माइनस 4 माइनस 2 दो होल स्क्वाइर और वहाँ हो जाता है 7 माइनस 7 5 दो होल स्क्वाइर ठीक है तो भी आता माइनस 6 दो होल स्क्वाइर और यह 7 प्लस 12 दो होल स्क्वाइर और यह हो जाता है 36 प्लास 144 the whole square 180 the whole square और 6 root 5 units ठीक है तो यह पहले वाले में से दूसरे वाले करेंगे कि यह दूसरे वाले से पहले यह फर्क नहीं डालता है इसलिए आप x1 x2 के चक्कर मिनना जाएं x कोडिनेट्स को x से और y कोडिनेट्स कोडिनेट्स से किसी में से किसी को difference करके square करेंगे add करेंगे दूनों को और उसका square root निकाल देगा ठीक है next step देख लेते है find the distance between point dead to origin वो क्या था तो यह हो जाएगा using distance formula from origin अगर यहां direct कर देंगे यहीं लिख दिया तो हमें इसकी जूरत नहीं पड़ेगी कि हमें op निकालना है तो op is equal to under root 6 the whole square plus minus 6 the whole square ठीक है यह हो जाएगा 36 अगर अगर आपको problems create हो रहा कि अशा कैसे होगा तो यहां जीरो जीरो ले लिजिए और फिर दिस्टेंस पर निकाल सकते हैं आपको जाएगा आपको कुछ दिखा रहे हैं जिसके तरीके से question आपसे पूछे जाते हैं और आप उसका जवाब देते हैं केवल ऐसा नहीं कि आपको डिस्टेंस फर्मूला को डियाइब करना जानगे तो आपका काम काम कतम हो गया क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं कि के डियाइब आएगा derive तो मतलब percentage उसके कम होते हैं लेकिन questions किस type में आएगे उसमें से कुछ types बता देते हैं और आप practice करोगे अब practice करके आपको अगर दूसरा कोई types मिलता है जो आपसे नहीं बन रहा हम तक पहुंचाईए वह हम आपको बना कर दिखाएंगे इसमें आप देख लिजिए कि A एक है B है और यह दूरी दी गई है बत यहाँ पर एक Y coordinate जो है उसको छुपा लिया गया है आप उसी को हमें find करना है कुछ नहीं करना है आप यहीं लिखेंगे using distance formula क्या हो जाएगा A B is equal to given देंगे given given A B is equal to 10 units where A B is equal to 3 minus 1 B is equal to 11 और Y और to find Y ठीक है यह find Y is equal to what जो भी लिखना हो ठीक है अब हम क्या करेंगे using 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 distance formula क्या हो जाएगा A B is equal to दिया हूँ आए 10 उसको ले ले लेते हैं that gives under root इतना 11 minus 3 the whole square plus Y minus 1 the whole square is equal to 10 इसको क्या कर देंगे squaring both sides squaring both sides क्या होगा यह हो जाएगा 11 minus 3 यहनिकी 8 the whole square plus क्योंकि इदर से square खट जाएगा दोनों तरफ square करेंगे तो और यह हो जाएगा और यहाँ पे plus रहेगा यह Y minus minus 1 तो यह हो जाएगा Y plus 1 the whole square is equal to क्या हो जाएगा 10 का square 100 आप इसको हमें solve करना है तो solve कर देते हैं कैसे solve करेंगे तो यह हो जाएगा 8 याने कि 64 plus Y square plus 2Y और plus 1 is equal to 100 सब को इधर लादेंगे तो यह हो जाएगा Y square plus 2Y और यह 65 हो जाएगा 64 plus 1 65 और इधर से 100 आएगा तो वो minus हो जाएगा और इक्वल टू जीरो हो जाएगा और यह आप देखेंगे कि quadratic equation बन गया और वो क्या बना Y square plus 2Y और minus 35 is equal to 0 और quadratic equations भी आप तेंध क्लास में पढ़ चुके हैं ठीक है और इसके पहले भी quadratic equation के बारे में आप जान चुके हैं तो इसको 2-3 तरह से solve कर सकते हैं या तो formula method इस्तमाल कर सकते हैं या आप इस्तमाल कर सकते हैं क्या completing the squares या इस्तमाल कर सकते है factors तो यह हम factors इस्तमाल कर लेते हैं इसका factor करेंगे 7 और 5 होगा और ata 5 के difference 2 होगा या माइनस है तो डिफ्रेंस करना है तो यह हो जाएगा y square plus 7y minus 5y minus 35 is equal to 0 इन दोनों को साथ मिलेंगे तो y common हो जाएगा तो y plus 7 और minus 5 common करेंगे तो y plus 7 that is equal to 0 अब इसको ले लेंगे तो y plus 7 और y minus 5 is equal to 0 दो का product 0 होगा यानि कि उसमें से कोई एक 0 है या फिर दोनों 0 है तो हम दोनों को condition इस्तिमाल करेंगे तो y is equal to हो जाएगा minus है तो 5 plus और minus 7 it is the answer और यहीं हमें find करना है y अगर 5 होगा तो भी उसकी distance जो आएगी वो 10 आएगी और y अगर minus 7 होगा तो भी उसकी distance आएगी वो 10 आएगी अगर आपको confusion है यह एक्जाम्स में उतना time नहीं मिलगा कि आप इस तरह से चेक कर लो लेकि प्रैक्टिस करते हुए जरूर आप चेक कर सकते हैं कि अगर हम उसको रखते हैं यहां पर तो वो value complete होता है कि नहीं अब y की जगा हमने रख दिया 5 तो देखिए 11 minus 3 8 हो गया और 5 plus 1 6 का square और यह हो जाएगा 100 आइस का square root कितना हो जाएगा 10 आगे 10 units दूसरा अगर चेक करें तो वह होगा यह देखिए यह चेक कर रहे हैं हम लोगी है पार्ट्स नहीं है questions बनाने का दूसरा क्या हो जाएगा यहां minus 7 रखे तो तो यह तो बदलेगा नहीं तो यह 8 square है और यह minus 7 minus minus plus 7 हो जाएगा तो minus 6 का the whole square और यह भी हो जाएगा under root 100 is equal to 10 आगे 10 तो मतलब वह दोनों answer होगा तो यह practice के वाक्त आपको चेक करना है ना कि आप questions जब चले आए exam donations में और वहां चेक करके हर questions को जो बनाया है तो अपने पर confidence लूज रखे हर बार check करें नहीं practice करते वाक्त जरूर चेक करके अपने confidence को देखते रहे कि हम कितना perfect हो गए है confidence होगा तो जब exams में confidence के साथ बैठेंगे तो जरूर आपका exams perfect होगा चलिए एक next type देखते हैं इसमें कहता है कि if the point k-12 is equal distance from point a 3k और b k5 equidistance का मतलब कि एक points है अगर हम बात करें points p है जिसको यहां ले लिया इसके origins है distance कितने है k-1 यह points है k-1 और 2 यह वाला points और एक यह points है a यह क्या है 3 और k और एक points यह है वो है k और 5 यह b है और यह है k और 5 और कहता है कि equidistance है equidistance का मतलब कि अगर यह a units है यह x units ले लेते हैं x units है तो यह भी x units है यानि कि दोनों यह बराबर है यह distance p से b की और p a की p b और p a की distance क्या है बराबर है तो चलिए यहां पर ले लेंगे हां कि given पले यह लेते हैं कि p анный कर दो अ कैसंद इस और प्रकम थाड्वाव म्हाह बराब। थ्री पॉइंट शच दाइट पी एइज इक्वाल टू पी बी और डाट गेप सो पी एज स्क्वायर इज इक्वाल टू पी बी हमने स्क्वायर इसलिए लिया कि डिस्टन्स फॉर्मूला यूज करेंगे इसमें तो एस्क्वायर रूट जो है एस्क्वायर लेने से वो निगल गया खतम हो गया अब क्या होगा तो वो ले लेते हैं कि पी एज अब पी एक मतलब क्या होगा थ्री थ्री माइनस के माइनस वान या फिर इधर से ही ले लेते हैं के माइनस वान माइनस 3 the whole square plus K minus 2 the whole square अब PV में क्या होगा तो K minus 1 K minus 1 minus K the whole square plus 5 minus 2 the whole square फिक है यह P A और PV की बहिलू हो गई पिछले questions में हमनों पिछे से लिये थे इसमें आगे से लिये कहीं से भी लेंगे कोई भी problems create नहीं होगी यह पिछे दिखा दिया गया है चलिए अब इसमें हो जाएगा यह K minus 4 the whole square और plus K minus 2 the whole square लेकिन यहाँ पर देखिए K और K cancel हो जाएगा तो यह हो जाएगा minus 1 the whole square अब plus यह 3 the whole square अब इसको solve परते हैं यह हो जाएगा K square minus 8 K plus 16 और plus K square minus 4 K और plus 4 is equal to 1 plus 9 यह K और K K square और K square कितना हो जाएगा 2 K square minus 8 और minus 4 minus 12 K 16 और 4 कितना हो जाएगा 20 और इदर से minus आएगा 10 तो 20 minus 10 that is equal to 0 यह हो जाएगा 2 K square minus 12 K और plus 10 is equal to 0 ठीक है 2 से डिवाइड हो जाएगा 2 से डिवाइड हो जाएगा तो यह हो जाएगा K square minus 6 K और plus 5 is equal to 0 इसको हम अगर factorize करें तो यह हो जाएगा K square minus 5 K minus K plus K plus 5 is equal to 0 तो यहाँ हो जाएगा K minus 5 कब जब K को बाहर निकालेगे और यहाँ minus 1 को बाहर निकालेगे तो यह हो जाएगा K minus 5 is equal to 0 शॉल्प करेंगे तो यह हो जाएगा K minus 5 the whole square और sorry whole square नहीं K minus 1 is equal to 0 फिर यहीं आगया कि 2 यहाँ factors है उनका product 0 हो रहा है तो यह ले ले K is equal to क्या हो जाएगा 5 और 1 और value किसकी निकालनी है तो value निकालनी है K की value निकालनी है K की तो वो आपकी value हो गया 5 और 1 यह आपका answer हो गया K is equal to या तो 5 या फिर 1 टेक है यह जो वीडियो आप देख रहे है ना तो आप practice जब तक नहीं करेंगे तो इस वीडियो को देखने से कोई फायदा नहीं है क्योंकि इसमें कुछ examples आपको बताएगे है और जब exercise खोलेंगे तो उसमें बहुत सारा questions होता है उन सारे questions पर practice नहीं करेंगे तो आपको इतने questions से कुछ नहीं होगा यह questions थोड़ी नहीं आने वाला है इस से related किस किस तरह की questions आएंगे यह आप practice कीजिए और जो भी आपको problems आती है हम तक मों चाहिए हम आपको पूरा प्रयास करेंगे कि आपको दुबारा फिर पूछने के जुरूत नहीं पड़े है चलते हैं अगले questions पर और यह questions है कि find the relation between x and y such that point pxy is equal distance from a and b अनका दिया हुआ है ठीक है यह दोनों points है variable terms है और यह दो constant points terms दिये गए है पिशह वाले की तरह मनले ते हैं कि यहाँ points p है x y और यहाँ से same distance पर एक points a है उनके 1 और 4 coordinates है और एक points b है वो minus 1 और 2 उनकी coordinates है और यह दोनों बराबर है मनले ज़े कि अगर यह x unit है तो यह भी x unit है तो हम वहीं करेंगे यहाँ पर एक गिवें है गिवें नगस भेंगे Wid bride यह देकी कि और 3 और 4 और फ्यlle और 2 और 3 और 5 बाइड तो खोड़े पर privेंगे पर opioid यहां से आपको मिल जाएगा पी ए स्क्वाइर इस उकल टो पी बी स्क्वाइर ठीक है अब यहां पर बैलू पूट कर देते हैं डिस्टेंस फर्मूला को यूज करते हुए तो पी ए स्क्वाइर मतलब अब एक्स माइनस वन दो होल स्क्वाइर प्लास य माइनस फोर दो होल स्क्वाइर यह पी ए के लिए हो जाएगा और पी ए स्क्वाइर के लिए अब पी बी के लिए क्या हो जाएगा तो एक्स प्लास वन दो होल स्क्वाइर प्लास य माइनस टू दो होल स्क्वाइर शॉल कर दिजिए इसको, यह हो जाएगा, x square minus 2x plus 1 plus y square minus 8y plus 16 that is equal to x square plus 2x plus 1 plus y square minus 4y or plus 4. इसमें देखिए y x square है, इधर x square है, y square है और y square है, equal sign के दोनों तोरफ अगर equal कोई quantity है, तो वो cancelled out हो सकती है, अब आते हैं कि सारे terms को इधर लात जेते हैं, तो इसमें क्या क्या है, यहाँ है minus 2x और यहाँ है plus 2x, तो यह भी इधर आकर हो जाएगा, minus 2x, यहाँ है minus 8y, minus 8y और यहाँ minus 4 है, तो यह हो जाएगा plus 4y, यह 1 और 6 को आड़ करेंगे, तो इधर है 17, और 1 और 5 को आड़ करेंगे, तो इधर है 5, इधर लाएंगे minus 5 हो जाएगा, that is equal to 0. अब यह हो जाएगा, that gives, यह हो जाएगा minus 4x, minus 4x और यहाँ minus 4y, और यहाँ पर हो जाएगे कितना, plus 12, that is equal to 0. और minus 4 से सबको divide कर देते हैं, तो यह हो जाएगा minus 4 से divide करेंगे, x हो जाएगा, minus 4 से divide करेंगे, y हो जाएगा, minus 4 से divide करेंगे, minus 3 हो जाएगा, is equal to 0. और यह चीज़े है कि this is the required relation यह अमारा answer हो जाएगा वो पूछ रहा है कि ऐसा कौन सा relation होगा जिससे कि PXY से A14 और B-12 equidistance हो जाएगे उनके distance बराबर हो जाएगे तो वो यहीं relation है X plus Y minus 3 ठीक है तो guys आज इतना ही और फिर से एक बार याद दिलाते होए कि subscribe जरूर कीजिए और अपने दोस्तों से करवाईए like share कीजिए आपको जो problem से हमें comment कीजिए कुछ भी comments कीजिए जो questions आपको आपके मन में है या जो chapters आप चाहते हैं कि आपका कौन सा complete नहीं हुआ कोई ऐसा back chapter तो नहीं है जो कि आपको नहीं समझ में आ रहा है तो वो chapters के जो जो theories आप चाहते हैं वो हमें comments कीजिए उस पर हम फिर से repeat work करेंगे हम आपके हर problems का solutions लेकर आएंगे आप केवल subscribe, like, share करके channel को growth करवाएं तो चलिए आप सबका धन्यबाद हमारे साथ जुणने के लिए Thank you, Jai Hind